जैहिंद दोस्तों क्या हाल है आप देख रहे हैं आपका यूट्यूब चैनल टेक राजकुमार दास मोबाइल एंड रेल इंफो चैनल तो आज दोस्तों हम बात करने वाले है पश्चिम रेलवे ने दिवाली छट पूजा के पर्व पर पांच और फेस्टिवल स्पेशल ट्रेनों की घोशना के बारे में आप में से काफी लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करो और वीडियो को एंड तक देखो तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं यात्रियों की सुविधा और त्योहारी सीजन के दोरान यात्रा की मांग को पूरा करने के उद्देशे से पश्चिम रेलवे विभिंग गंतव्यों के लिए विशेश किराय पर फेस्टिवल स्पेशल ट्रेनों की 344 फेरे चला रहा है जिन पांच जोरी फेस्टिवल स्पेशल ट्रेनों को अधिसूचित किया गया है उनमें साबर मती से दानापुर, वडोदरा से हरिद्वार, वडोदरा से गोरकपुर, डॉक्टर, अंबेटकर नगर से पटना और अहम्दाबाद से समस्ती पूर फेस्टिवल स्पेशल ट् चलने से खास कर इस दोहारी सीजन में लगभग 6 लाग यात्रियों को फायदा होगा। शाम 6 बजे दानापुर से प्रस्थान करेगी। और अगले दिन रात 11.30 बजे साबर मती पहुंचेंगी। ये ट्रेन 13 नवंबर 2023 से 27 नवंबर 2023 तक चलेगी। रास्ते में ये ट्रेन दोनों दिशाओं में महिसाना, पालनपूर, आबु रोज, अजमेर, जैपुर, स्टेशन पर स्टॉक होगा। इस ट्रेन में एसी कुटियर, एसी स्वीटियर, स्लीपर क्लास और जन्रल सेकंड क्लास को शामिल है। ट्रेन नमबर शून्य नौ एक दो नौ वडोदरा से हरिद्वार सुपरफास्ट सापताहिक स्पेशल प्रत्येक शनिवार को शाम साथ बजे वडोदरा से प्रस्थान करेगी। और अगले दिन दोपहर धाई बजे हरिद्वार पहुचेंगी। ये ट्रेन 11 नवंबर 2023 से 25 नवंबर 2023 तक चलेगी। इसी तरह ट्रेन नमबर शून्य नौ एक तीन शून्य हरिद्वार से वडोदरा सुपरफास्ट स्पेशल पत एक रविवार को शाम 5 बज के 20 मिनट बजे हरिद्वार से प्रस्थान करेगी। और अगले दिन 11.25 बजे वडोदरा पहुचेंगे। ये ट्रेन 12 नवंबर 2023 से 26 नवंबर 2023 तक चलेगी। ये ट्रेन दोनों दिशाओं में गोधरा, ताहोड, रतलाम, कोटा, गंगाफुर स इस ट्रेन को सिर्फ मतुरा जंक्शन पर स्टॉप होगा। इस ट्रेन में 1st AC, AC 2 टीर, AC 3 टीर, स्लीपर क्लास और जनरल सेकंड क्लास पोट शामिल है। ट्रेन नमबर 09-01 वडोधरा से गोड़क को स्पेशल प्रत्यक सोमवार को शाम 7 बजे बजे वडोधरा से प्रस्था प्रस्थान करेगी। और अगले दिन रात 11.03-03 वजे गोड़क को पहुँचेगी। ये ट्रेन 13 नमबर 2023 से 27 नमबर 2023 तक चलेगी। इसी तरह ट्रेन नमबर 09-01 वडोधरा स्पेशल प्रत्यक दुखवार को 5 बजे वजे गोड़क को से प्रस्थान करेगी। और अगले द ट्रेन दोनों दिशाओं में गोधरा, रतलाम, कोटा, सवाई माधोपूर, गंगापूर सिटी, भरतपूर, लटनौ, बारा बांकू, गोंडा और बस्की स्टेशन रूट से होकर चलेगी। अचनेरा, आगराफोर, टूंगला, शिकोहबाद, मैंकुरी, पर्रुखाबाद कांकूर स्टेशन पर स्टॉप होगा। इस ट्रेन में 1st AC, AC 2 टीर, AC 3 टीर, स्लीपर क्लास और जनरल सेकंड क्लास कोट शामिल हैं। ट्रेन नंबर 09-3-4-3 डॉक्टर, अंबेग कर नगर से पतना स्पेशल करके गुरुबार को 18.30 बजे डॉक्टर, अंबेग कर नगर से प्रस्थान करेगी, और 18.30 बजे पतना पहुंचेंगी, अगले दिन, ये ट्रेन 9 नवंबर 2023 से 30 नवंबर 2023 तक चलेगी, इसी तरह, ट्रेन 09-3-4-4 डॉक्टर, अंबेग कर नगर स्पेशल कर टेक शुक्रवार को रात साधे 9 बजे पतना से खुलेगी, और अगले दिन र 11.05-5 बजे डॉक्टर, अंबेग कर नगर पहुंचेंगी, ये ट्रेन 10 नवंबर 2023 से 1 दिसंबर 2023 तक चलेगी, रास्ते में ये ट्रेन दोनों दिशाओं में इंदौर, फतेहाबाद, चंद्रावती गंज, उज्जयन, मैक्सी, संध, हिर्दाराम नगर, विदिशा, बीना, सागर, दमोह, कटनी मुर्वारा, सतना, दीन दयाल उपाध्याई, बकसर, आरा और दानापुर स्टेशन रूट से होकर चलेगी, इस ट्रेन को मानिकपुर, प्रयागराज शिपकी, स्टेशन पर स्टॉप होगा, इस ट्रेन में AC2TA, AC3TA, स्लीपर ग्लास और जन्रल सेकंड प्लास कोट शामिल है, ट्रेन नमबर 0941 एहंदाबाद से समस्ती को स्टेशल कटेग गुरुवार को साध्य तीन बजे एहंदाबाद से प्रस्थान करेगी, और शनिवार को चाम चार बजे बजे समस्ती को पहुंचेगी, ये ट्रेन 9 नवंबर 2023 तो 30 नवंबर 2020 तक चलेग इसी तरह ट्रेन नमबर 0941 एक चार समस्ती को से एहंदाबाद स्पेशल कटेग शनिवार को राग सवा 8 बजे समस्ती को से चलेगी, और राग 10.45 बजे एहंदाबाद पहुंचेगी, ये ट्रेन 11 नवंबर 2023 से 2 दिसंबर 2023 तक चलेगी, रास्ते में ये ट्रेन दोनों दिश आरा पढ़ना और बराणी स्टेशन रूट से होकर चलेगी, इस ट्रेन को मानिक चुट प्रयावराज 50 रूट से होकर चलेगी, इस ट्रेन में AC 2 टीर, AC 3 टीर, स्लीपर क्लास और जनरल सेकंड क्लास को शामिल हैं, ट्रेन नमबर 09343 और 09413 के लिए बुपिंग 8 नवंबर 2023 से और ट्रेन नमबर 09403, 09129 और 09101 के लिए बुपिंग 9 नवंबर 2023 से सभी PRS कांचरों और IRCTC वैब साइक पर खुलेगी, इस ट्रेने विशेश के राहे पर विशेश ट्रेन के रूप में चलेगी, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि आप हमारे नए वीडियो से अपडेट रह सकें, और नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सकें, धन्यवाद मिलते हैं अगली वीडियो में